कि मुश्कार दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर एक Samsung का फोन है जिसमें हम इसका OCU करेंगे और OCU करेंगे तुर्ष डिस्प्लेश सब सारी चीजा अलग करेंगी देख सकते हैं यह हमारा अभी फोल्डर निकल रहा है इसमें डिस्प्लेश पूटा हुआ है और ट है तो इसे आप सफ lotta कर ले किसांट से हिट करके ऑफ फोर्डर निकाले निकाल है तो यह करते समयं दूस्ता मैं रॉप क्षाल बदू इसमें जो साइड में हैं आप जो कार्टका यूज रहे हैं ऑप जो जो इसकी लेयर होती है वो सारे स्टेप बाइस टेफ हम अपने स्टुडेंट को तो बताए है वह अगर स्टेप बाइस टेफ फॉलो करेंगे तो आप कभी भी आपका फॉल्डर खराब नहीं होगा ठीक है तो मैं फिर से रिमाइंड कर रहा हूं अगर वीडियों को चलेगे फोल्डर को सब्काavit को बना ना भूलें के टिक है तो यह फोल्डर कुसेस निकल रहा है फॉल्डर की फोन से अलग हो रहा था अलग होने का प्रसेश चल रहा है और इसलिंट इसलिन पर तक करें गाला यह वीडियो लाश्ट देखें पूरा स्टेप बैस टेप दिया गए कि कैसे आप फोल्डर को बनाना है कैसे उस्व यूज करना है कैसे पंचिंग करने है कैसे बबन अठाना है सारी चीजें हम आपको स्टेप बैस टेप आप पर पताएंगे ठीक है जैसा कि आप प्रोसेस बस कम्प्लेट ही हो रहा है इसमें आप बहुत साफ़ानी से निकालेंगे आपका डिस्प्लेड डैमेज नहीं होना चाहिए अगर आपको डिस्प्लेड हो गया तो आपको नया फॉल्डर ही डालना पड़ेगा ठीक है तो यह देखिए इसलिए हमारा फॉल्डर रि जिसमें आपको 10सप्रेटर की सहाधा से आप इसको डिस्प्लेटर को अलग कर सकते हैं इसमें एक वायर आती है वायर को आप यूज़ करेंगे पर आप देखना है ध्यां देना है कि आपको वायर उस तब यूज़ करना है जिस तरह आपका टम्ट का पत्ते ना हो अब जो गाफ हैंदल दोनों साइट दिये गई है आप उस हैंदल को नीचे ऊपस करेंगे नाता उपर उपर करेंगे तो डिस्प्लेे घ्राइब सं पर गडी और जाएगा तो ऐसा नहीं करना और अगने आप उसको करना से प्रुसेंस एलसा आप अप उसको करना है ग्लू ग्लू रहता है दोस्तों अपको तादू ये जो ग्लू है आप अगर जब तक यह डेज़िट होता है कुई टाइस होता है तो mechanism कर हम सारे वीडियू को स्किप नहीं कि इस सारा step भाइस ओपको —कि पहले क्या करना है फिर बात में क्या करना है फिर इसके बाद क्या करना है सारा चीज लाश तक step by step का process है ठीक है तो इसली आप उसमें प्रेस ना करें जब हो हीट कम हो जाए तो आप इसमें chemical का यूज करें क्लू रिमूवर के यूज करें अब यह process हो चुका है अब आप कोई भी थी ना जैसे इसे 530 है अब इसमें cotton की सायता से इसको अच्छे से wash करेंगे अच्छे से clean करेंगे जिसमें जब ओस्यों लगाते समय कोई भी दाग दब्बे नहीं होने चाहिए अगर ओस्यों लगाते स देखें जैसा कि नया cotton है और नया cotton की सायता से आप एक चीज़ और बता दूँँ आप इस प्रेव को डारेट डिस्प्ले पे डालेंगे तो आपको डिस्प्ले के अंदर स्प्रे के केमकल अंदर चले जाएगी तो आप बेटर यह होगा कि cotton में प्रेटरें और cotton से आप सफ साफ cotton यूज़ करेंगे तो दब्बे नहीं हरेंगे अगर आप एक ही cotton को बार बार यूज़ करेंगे तो उसमें दब्बे आ सकते हैं ठीक है तो जैसे कि अब देख सकते हैं इसमें क्लिनिक प्रोसेस हमारी हो रही है अब इसमें OCO लगाएंगे OCO लगाने से पहले आपको स लगा आप नीचे नहीं काट सकते क्यों आप पत्ते होते हैं connectors होते हैं इसलिए आप उपर से लगाएंगे और उपर से लगाएंगे तो आपको प्रॉपर लेवल देख करके लगाना है आपको ठीक है यह लेर निकाल रहा है तो आप बलकि उपर का हिस्से रहेगा थो अच् असब में ही था को है फोसे को आपको लास्टव कार्溟 में पर से लगाने और एक बार में लगाने केमा कूप करईगे तो इसमें दब्बब आ जाएंगे और मैं जैसे विद खुव hai रहा है यह देखिए जैसा कि आप प्रोसेस देख रहे है वन टाइम में इस लोलर को चलाया गया है ठीक है अब यह कंप्लीट हो चुका है दोस्तों मैं आपको दिखा दो अभी ओसी सीट ओस्यू मसीन और ओसी में रखेंगे इसको पंचिं के लिए तो जब भी आपको टच लगाएं तो उसको फॉल्डर को डिस्प्ले को आप अपने उसमें रख लें ठीक है अब उसको ऊपर की पंडी होती है उसको पंचिंग करनी है तो पंच करने के लिए जैसा कि आप देख सकते हैं अभी पंचिंग होगी पंचिंग होने के बाद हम इसकी बबल अटाएंगे तो अगर वीडियो आपको चल अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और आपी स्टेप बास् बाद में चालेंगे आपको आपको यू रखना है इसके अंदर अभी रख दी हमने बंद कर दिया है अब बबल पे हम क्लिक कर देंगे और स्टार्ट बिटन दवा देंगे पांच विट आपका खवय हटाएगा और सई हो इस देखेंगे कि हमारा फवल इसली तरीके से हटा कि नहीं हटा देतीति दोस्तो एक सबक्ने सबीदिश से ऊपक्साल κα lorsque लग रहा है नया फोलडर है बदा तो यह अभी अपने फोन में धोडनिट में यह करेंगे भाद आप करें अभी है अब यह फोलडर करके can också बन चुका ए दोस्तों जास आप देख सकते तो pa आपने किया है कि हमने किया या ये अपने किया אे सहारा सीज्विट gross hype क्या आपने फोल्डर दूसरा डाला है कि वोह ये आतले है वही बना ना जो आपने किया था कि एससी ट लेगी है fanching हुई फिरThe bubble बीग मुझा है और देखे touch be आपको अच्छी लगी है तो लाइक और सस्क्राइब बना ना भूए